पिछले कुछ सालों से ईद पर सलमान खान की ही फिल्म में रिलीस होती आई हैं सलमान खान और ईद सफल फिल्म का फॉर्मॉला बन गया था ट्यूम लाइट एक मात्र ऐसी फिल्म सलमान की है जो ईद पर रिलीस होने के बावजूद फ्लॉप रही ईद 2018 पर अब तक सलमान की किसी नई फिल्म की बात नहीं हुई है इसी को देखते हुए संचे दत के जीवन पर फिल्म बना रहे है फिल्म मेकर्स ने तय किया है कि ईद 2018 पर उनकी फिल्म रिलीस होगी हलाकि अधिकरत रूप से उन्होंने गोशना नहीं की है इसमें रणबीर कपूर लीड रोल निभा रहे हैं और फिल्म का नाम अभी तय नहीं है ये फिल्म पहले इस वर्ष क्रिस्मस पर रिलीस होने वाली थी लेकिन क्रिस्मस पर सलमान की टाइगर जिन्दा है रिलीस होने वाली है इसी लिए उन्होंने सल्मान की फिल्म से टक्कर लेने का इरादा छोड़ दिया फिर खबर आई कि ये फिल्म मार्ट 2018 में रिलीस होगी लेकिन सूत्रों के अनुसार अब इसे ईद पर प्रदर्शित करने का निर्ने लिया गया है